चकरामपुर गांव में दो गुटों में खूनी संघर्ष, पथराव, आगजनी और गोलीकांड में एक महिला समेत तीन की मौत। आगजनी में बुलेरो कार हुई जलकर राख, तीन लोगों की मौत के बाद गांव में फैला तनाव। स्थिति को नियंत्रित करने के लिए भारी संख्या में गांव में पुलिस बल तैनात। shivpuri जिले के नरवर थाना क्षेत्र के चकरामपुर गांव में दो पक्षों में हुई खूनी संघर्ष में एक ही परिवार के दो लोगों की मौत हो गई व कई लोग इस झगड़े में घायल हुए हैं, जिनका उपचार ग्वालियर के जेएच अस्पताल में जारी है। दोनों के शव का पोस्टमार्टम ग्वालियर में कराया जा रहा है। नरवर थाना पुलिस ने दोनों पक्षों के खिलाफ हत्या के प्रयास की धाराओं में मामला दर्ज कर विवेचना में लिया गया है। बता दें कि गणेश विसर्जन के दौरान भी दोनों पक्षों में झगड़ा हो चुका है। इस वक्त एक पक्ष का युवक गोली लगने से घायल हो गया था, तभी से कुशवाहा और भदौरिया परिवार के बीच रंजिश चली आ रही है। कार में जिंदा जलाने का प्रयास किया गया था। जानकारी के मुताबिक चकरामपुर के मुन्ना भदौरिया के परिवार और वीर सिंह कुशवाहा के परिवार के सदस्यों के बीच शुक्रवार के शाम पहले मुंहवाद हुआ था। उसके बाद मुन्ना भदौरिया के परिवार के सदस्य बुलेरो में सवार होकर आ रहे थे। आरोप है कि इस दौरान वीर सिंह कुशवाहा के पक्ष के लोगों ने बुलेरो में तोड़फोड़ करते हुए बुलेरो में आग लगा दी। इसके बाद बुलेरो में सवार लोगों पर जानलेवा हमला बोला गया। इसके बाद वीर सिंह कुशवाहा पक्ष के लोगों ने मुन्ना भदौरिया के घर पर हमला बोल दिया। इस झगड़े में एक गोली भी चली थी। इस झगड़े में मुन्ना भदौरिया की पत्नी आशा देवी पचपन वर्षीय, भाई लक्ष्मण और हिमांशु सेंगर गोली लगने से गंभीर रूप से घायल हो गए। इसके अतिरिक्त मुन्ना भदौरिया के दो बेटे गजराजेंद्र भदौरिया और भोला भदौरिया घायल हुए थे। सभी घायलों को पहले नरवर के स्वास्थ्य केंद्र में भर्ती कराया गया है, जहां से सभी घायलों को तत्काल ग्वालियर रेफर कर दिया गया। बता दें कि इस झगड़े में मुन्ना भदौरिया की पत्नी आशा देवी और आशा देवी के भतीजे हिमांशु सेंगर 20 वर्षीय की ग्वालियर में ही हो चुकी है, जिनका पोस्टमार्टम ग्वालियर में कराया जा रहा है। बताया गया है कि वीर सिंह कुशवाहा और उसके परिवार के सदस्यों का उपचार भी ग्वालियर के एक अस्पताल में जारी है।